आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि if the pressure of certain amount of gas is increased by one percent, ठीक है, यदि प्रेशर को वन परसेंट से इंक्रीज कर दिया जा रहा है on heating by one degree C, ठीक है, अगर आपका जो चेंज इन टेम्परेचर है उसका वैल्यू दे रखा है आपका वन डिग्री सी के बराबर, तो कह रखा है कि आपका इनिशियल टेम्परेचर होगा उसका वैल्यू क्या होगा, ठीक है, जबकि बोल रखा है कि वॉल्यूम आपका कांस्टेंट है। तो आपका सिंपल सा कॉन्सेप्ट हमारा यहाँ पे क्या है कि आइडियल गैस का इक्वेशन क्या होता है, PV equal to nRT होता है, जहां पे आपका P pressure, V volume, N number of moles of gas, R gas constant और T आपका टेम्परेचर होता है। तो अगर मैं यहां से लिखना चाहूंगा तो मैं लिख सकता हूं प्रेशर इज इक्वल टू आपका N R by V into का टी। अब ये पूरा का पूरा टर्म तो आपका कांस्टेंट है क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट दे रखा है और एन आर को इन जनरल हम लोग कांस्टेंट मान के चलते हैं। तो हम लोग यहां से क्या लिख लेंगे कि प्रेशर जो हो गया that will be directly proportional to the temperature. Okay, अब कॉन्सेप्ट हमारा यहाँ पे क्या है कि हम लोगों ने कैलकुलस वाले पार्ट में पढ़ रखा है, जो कि आपको PHYSICS के basic मैथमेटिक्स में पढ़ाया जाता है, कि अगर आपका y is directly proportional to x का पावर n, तो जो change in value of y upon original value of y जो होता है वो आपका बराबर होता है, ये जो n है वो मल्टीप्लीकेशन हो जाता है और साथ में हो जाता है change in the value of x upon x। तो अगर मैं सेम कॉन्सेप्ट अगर मैं लगाऊंगा तो इसको लिख सकता हूं dp by p, मतलब change in pressure by original pressure, और चूंकि यहाँ तो पावर वन है तो हो जाएगा change in temperature upon original temperature. Okay, अब यहाँ पे जो चेंज दे रखा है आपका वन डिग्री सी में दे रखा है, मतलब कि जो डेल्टा टी है वो आपका वैल्यू दे रखा है आपका वन डिग्री सी के बराबर। तो आप डेल्टा टी चाहे वन डिग्री सी में रहे या फिर आपका केल्विन में रहे, आपका ये डेल्टा टी आपका यूनिट पे डिपेंड नहीं करता। कैसे? तो जैसे मान लीजिए कि अगर आपका मान लीजिए वैल्यू दे रखा है आपका टी वन डिग्री सी, तो अगर आपको इसको केल्विन में बदलना होगा तो आप लिख लोगे इसको टी वन प्लस दो सौ तिहत्तर। और अगर मान लीजिए आपको दे रखा है two T two degree C, तो अगर आप इसको केल्विन में बदलोगे तो हो जाएगा टी टू प्लस दो सौ तिहत्तर। अब चाहे तो आप इसका डिफरेंस निकालो या फिर आप इस टर्म का डिफरेंस निकालो, दोनों में जो डेल्टा टी का वैल्यू आएगा वो आपका T two minus T one ही आएगा। हम लोग इससे क्या कह सकते हैं कि आपका चाहे तो डिग्री सी में दे रखा हो चाहे केल्विन में, ये आपका डिपेंडेंट नहीं है। तो आप इसको वन डिग्री सी भी कह सकते हो या फिर जो चेंज इन टेम्परेचर है आप उसको वन केल्विन भी कह सकते हो। ओके, जो हम लोग ऐसा यूनिट में लेकर के चलेंगे। ओके, तो अब यहाँ पे पॉइंट क्या हो जाएगा कि आ, मैं क्या कर रहा हूँ कि दोनों साइड में हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर ले रहा हूँ। क्यों? क्योंकि आपको यहाँ पे परसेंटेज में दे रखा है इसलिए। तो यहाँ पे dp by P into का हंड्रेड कर लेंगे and it will be equal to the dt by T और साथ में आपका हो जाएगा इंटू का हंड्रेड। ओके, अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे डीपी बाई पी जो परसेंटेज चेंज है जो प्रेशर का वो दे रखा है वन परसेंट, तो ये पूरा का पूरा वैल्यू हो जाएगा वन, और इस हंड्रेड को मैं इधर ले आता हूँ और ये आपका बराबर हो जाएगा डेल्टा टी जो चेंज इन टेम्परेचर है उसका वैल्यू आपका जो आया वो कितना दे रखा है वन कैल वन कैल्विन जो है, ठीक है, वन कैल्विन के बराबर and divided by T, okay. तो यहाँ से जो ओरिजिनल टेम्परेचर आएगा it will be equal to the hundred kelvin, okay. So this will be our final answer, okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।